HP Chromebook operating system Chrome OS load नहीं होता। यह वीडियो समस्या निवारण प्रक्रिया के बारे में बताएगा कि आपके HP Chromebook में पावर कब है लेकिन ऑपरेटिंग सिस्टम को बूट नहीं करेगा। इसमें कंप्यूटर के काम न करने पर फ़्रीज़ होने या डार्क डिस्प्ले होने जैसी समस्याएँ शामिल हैं। सबसे पहले अपने Chromebook से सभी गैर ज़रूरी डिवाइस डिस्कनेक्ट करें। इसमें कार्ड रीडर स्लॉट से बाहरी हार्ड ड्राइव, यूएसबी ड्राइव, बाहरी माउस और मेमोरी कार्ड शामिल हैं। सभी डिवाइस निकाल के बाद Chromebook चालू करें। अगर Chromebook शुरू होता है तो सभी उपकरणों को एक बार में एक करके फिर से कनेक्ट करें। प्रत्येक उपकरण के कनेक्ट होने के बाद Chromebook को फिर से शुरू करें। यह आपको बताएगा कि कौन सा डिवाइस गड़बड़ी कर रहा है। अगर सभी डिवाइस हटा दिए जाने के बाद भी Chromebook ठीक से चालू नहीं होता है तो अगला चरण मुश्किल रीसेट करना है। एक मुश्किल रीसेट कंप्यूटर मेमोरी की सभी जानकारी को मिटा देता है। यह सिस्टम को बायोस और हार्डवेयर के बीच सॉफ्टवेयर कनेक्शन को साफ करने और फिर से स्थापित करने के लिए बाध्य करता है। एक मुश्किल रीसेट किसी भी स्थानीय फ़ाइल या सेटिंग्स को नहीं हटाएगा। मुश्किल रीसेट करने के लिए पावर बटन और रिफ्रेश बटन को एक साथ दबाएँ और पाँच सेकंड के लिए दबाकर रखें। Chromebook को बंद करके फिर से चालू करना चाहिए। अगर मुश्किल रीसेट करने के बाद Chromebook वापस चालू नहीं होता है तो इसे चालू करने के लिए पावर बटन को फिर से दबाएँ। अगर समस्या अभी भी मौजूद है तो अगला चरण सिस्टम रिकवरी करना है। सिस्टम रिकवरी करने से सभी स्थानीय फाइलें और सेटिंग मिट जाती हैं और Chromebook अपनी पहले जैसी मूल स्थिति में आ जाती है। सिस्टम रिकवरी की कोशिश केवल तभी किया जाना चाहिए जब अन्य सभी गड़बड़ियाँ दूर करने के तरीके गड़बड़ी को दूर करने में विफल हों। सिस्टम रिकवरी करने के निर्देशों के लिए क्रोम ओएस सहायता केंद्र से परामर्श लें।